आदर्श आचार संहिता राजनैतिक दलों और अभ्यर्थियों के मार्गदर्शन के लिए निर्धारित किए गए मानकों का एक ऐसा समूह है, जिसे राजनैतिक दलों की सहमति से तैयार किया गया है, और उन्होंने उक्त संहिता में सन्निहित सिद्धांतों का पालन करने और साथ ही उनको मानने और उसका अक्षरश अनुपालन करने के लिए सभी ने सहमति दी है। भारत निर्वाचन आयोग, भारत के संविधान के अनुच्छेद 324 के अधीन, संसद और राज्य विधान मंडलों के लिए स्वतंत्र, निष्पक्ष और शांतिपूर्ण निर्वाचनों के आयोजन हेतु अपने सांविधिक कर्तव्यों के निर्वहन में केंद्र तथा राज्यों में सत्तारूढ़ दलों और निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थियों द्वारा इसका अनुपालन सुनिश्चित करता है। ये भी सुनिश्चित किया जाता है कि निर्वाचन के प्रयोजनार्थ अधिकारी तंत्र का दुरुपयोग न हो। इसके अतिरिक्त ये भी सुनिश्चित किया जाता है कि निर्वाचन अपराध, कदाचार और भ्रष्ट आचरण यथा प्रतिरूपण, रिश्वतखोरी और मतदाताओं को प्रलोभन, मतदाताओं को धमकाना और भयभीत करना जैसी गतिविधियों को हर प्रकार से रोका जा सके। उल्लंघन के मामले में उचित उपाय किए जाते हैं। आदर्श आचार संहिता को भारत निर्वाचन आयोग द्वारा निर्वाचन अनुसूची की घोषणा की तारीख से लागू किया जाता है और यह निर्वाचन प्रक्रिया के पूर्ण होने तक प्रवृत्त रहती है। लोकसभा के साधारण निर्वाचनों के दौरान ये संहिता संपूर्ण देश में लागू होती है। विधानसभा के साधारण निर्वाचनों के दौरान ये संहिता संपूर्ण राज्य में लागू होती है। उपनिर्वाचनों के दौरान यदि वह निर्वाचन क्षेत्र राज्य राजधानी, महानगर शहरों, नगर निगमों में शामिल है तो ये संहिता केवल संबंधित निर्वाचन क्षेत्र में ही लागू होगी। अन्य सभी मामलों में आदर्श आचार संहिता उप निर्वाचन वाले निर्वाचन क्षेत्रों के अंतर्गत आने वाले संपूर्ण जिले में लागू होगी। आदर्श आचार संहिता की मुख्य विशेषताएँ निर्धारित करती हैं कि राजनीतिक दलों, निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थियों और सत्ताधारी दलों को निर्वाचन प्रक्रिया के दौरान कैसा व्यवहार करना चाहिए, अर्थात निर्वाचन प्रक्रिया, बैठकें आयोजित करने, शोभायात्राओं, मतदान दिवस गतिविधियों तथा सत्ताधारी दल के कामकाज इत्यादि के दौरान उनका सामान्य आचरण कैसा होगा। मंत्री अपने आधिकारिक दौरे को निर्वाचन प्रचार संबंधी कार्यों के साथ नहीं मिलाएँगे और न ही निर्वाचन प्रचार संबंधी कार्यों के दौरान सरकारी तंत्र या कार्मिकों का प्रयोग करेंगे। तथापि आयोग ने निर्वाचन प्रचार दौरे के साथ आधिकारिक दौरे को मिलाने संबंधी आदर्श आचार संहिता के प्रावधान से प्रधानमंत्री को छूट दी हुई है। विमान, वाहनों इत्यादि सहित कोई भी सरकारी वाहन किसी दल या अभ्यर्थी के हितों को लाभ पहुँचाने के लिए प्रयोग नहीं किया जाएगा। निर्वाचन के आयोजन से प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े हुए सभी अधिकारियों, पदाधिकारियों के स्थानांतरण और तैनाती पर संपूर्ण प्रतिबंध होगा। यदि किसी अधिकारी का स्थानांतरण या तैनाती आवश्यक मानी जाती है तो आयोग की पूर्व अनुमति ली जाएगी। कोई भी केंद्रीय या राज्य सरकार का मंत्री कहीं भी किसी आधिकारिक चर्चा हेतु राज्य या निर्वाचन क्षेत्र के किसी निर्वाचन संबंधी अधिकारी को नहीं बुला सकता है।
इसका एकमात्र अपवाद तभी होगा जब कोई मंत्री संबंधित विभाग के प्रभारी होने के नाते या कोई मुख्यमंत्री कानून एवं व्यवस्था के असफल हो जाने या प्राकृतिक आपदा या किसी आपातकाल में ऐसे किसी निर्वाचन क्षेत्र का आधिकारिक दौरा करते हैं, जिसमें अधीक्षण, मदद, राहत और इसी प्रकार के विशेष प्रयोजनार्थ ऐसे मंत्री, मुख्यमंत्री की व्यक्तिगत उपस्थिति अपेक्षित होती है। यदि कोई केंद्रीय मंत्री पुनर्तः आधिकारिक कार्य से दिल्ली से बाहर दौरा कर रहे हैं, जिसे लोकहित में टाला नहीं जा सकता है, तो उस मंत्रालय, विभाग के संबंधित सचिव से इस आशय को प्रमाणित करने वाला एक पत्र संबंधित राज्य के मुख्य सचिव को भेजने के साथ उसकी एक प्रति निर्वाचन आयोग को भेजी जाएगी। कोई पदाधिकारी जो मंत्री से निर्वाचन क्षेत्र में उनके निजी दौरे के दौरान मिलते हैं, संगत सेवा नियमों के अधीन कदाचार के दोषी होंगे और यदि वह लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा एक सौ उनतीस एक में उल्लिखित पदाधिकारी हैं, तो उन्हें उस धारा के सांविधिक उपबंधों का उल्लंघन करने का अतिरिक्त दोषी माना जाएगा और वे उसके अधीन उपबंधित दांडिक कार्रवाई के भागी होंगे। मंत्रियों को अपना आधिकारिक वाहन केवल अपने आधिकारिक निवास से अपने कार्यालय तक शासकीय कार्यों के लिए ही मिलेगा, बशर्ते इस प्रकार के सफर को किसी निर्वाचन प्रचार कार्य या राजनीतिक गतिविधि से न जोड़ा जाए। मंत्री या किसी अन्य राजनीतिक कार्यकर्ता को निर्वाचन अवधि के दौरान निजी या आधिकारिक दौरे पर किसी पायलट कार या किसी रंग की बीकन लाइट अथवा किसी भी प्रकार के सायरन सहित कार का प्रयोग करने की अनुमति नहीं होगी, भले ही राज्य प्रशासन ने उसे सुरक्षा कवच दिया हो जिसमें ऐसे दौरों पर उसके साथ सशस्त्र अंगरक्षकों के उपस्थित रहने की आवश्यकता हो। ये निषेध सरकारी व निजी स्वामित्व वाले दोनों प्रकार के वाहनों पर लागू होगा। आपातकालिक स्थिति या अप्रत्याशित आपदाओं यथा सूखे, बाढ़, महामारी, अन्य प्राकृतिक आपदाओं से निपटने अथवा वृद्धजनों तथा निशक्त इत्यादि हेतु कल्याणकारी उपाय करने के लिए सरकार आयोग का पूर्व अनुमोदन ले सकती है तथा सरकार को आडंबरपूर्ण समारोहों से पूरी तरह से बचना चाहिए और सरकार को ऐसी कोई भी परिस्थिति उत्पन्न करने की अनुमति नहीं होनी चाहिए कि सरकार द्वारा ऐसे कल्याणकारी उपाय या सहायता या पुनर्वास कार्य किसी अंतर्निहित उद्देश्य से किए जा रहे हैं। केंद्रीय मंत्री, राज्यों के मुख्यमंत्री, मंत्री तथा अन्य राजनीतिक कार्यकर्ता सद्भावना दिवस के आयोजन में भाग ले सकते हैं, बशर्ते कि उनके भाषण का विषय केवल लोगों में सद्भावना को बढ़ाने तक ही सीमित होना चाहिए और इसमें संबंधित मंत्री का कोई फोटो चित्र प्रकाशित न किया जाए। निर्वाचन प्रचार के दौरान कोई भी अभ्यर्थी या दल ऐसी किसी गतिविधि में शामिल नहीं होगा जिससे मौजूदा मतभेद बढ़ जाए या जिनसे परस्पर द्वेष पैदा हो अथवा भिन्न भिन्न जातियों और समुदायों, धर्मों या भाषा भाषी लोगों में तनाव बढ़ जाए। इसके अतिरिक्त अन्य राजनीतिक दलों की आलोचना करते समय ये केवल उनकी नीतियों और कार्यक्रमों, पिछले रिकॉर्ड और कार्यों तक ही सीमित होनी चाहिए।
दलों और अभ्यर्थियों का निजी जीवन के सभी पहलुओं की आलोचना करने से बचना चाहिए, जो अन्य दलों के नेताओं या कार्यकर्ताओं की सार्वजनिक गतिविधियों से जुड़े न हों। दूसरे दलों या उनके कार्यकर्ताओं की आलोचना निराधार आरोपों या तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर नहीं की जानी चाहिए। कोई भी कार्यकर्ता सर्किट हाउस, डाक बंगला में प्रचार कार्यालय स्थापित करने हेतु उनका प्रयोग नहीं कर सकता क्योंकि सर्किट हाउसेस, डाक बंगले ऐसे कार्यकर्ताओं के राह से गुजरने के दौरान अस्थायी रूप से रहने के लिए होते हैं। यहाँ तक कि सरकार के स्वामित्व वाले गेस्ट हाउसेज इत्यादि के परिसर के अंदर राजनीतिक दलों के सदस्यों द्वारा आकस्मिक बैठकें भी नहीं की जा सकती और इस संबंध में किसी भी उल्लंघन को आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन माना जाएगा। गेस्ट हाउस के परिसर में केवल वाहनों को आने की अनुमति होगी जो गेस्ट हाउस में निवास स्थान आवंटित व्यक्तियों को ले जा रही हो और इसके अलावा दो अन्य वाहनों की आने की अनुमति होगी, यदि वे उन्हीं व्यक्तियों द्वारा प्रयोग किए जा रहे हैं। किसी भी एक व्यक्ति को 48 घंटों से अधिक के लिए कक्ष उपलब्ध नहीं करवाए जाने चाहिए। किसी मतदान के समाप्त होने से 48 घंटे पहले किसी विशेष क्षेत्र में मतदान या पुनर्मतदान पूर्ण होने तक ऐसे आवंटनों पर रोक रहेगी। जुलूस के दौरान किसी वाहन पर किसी पार्टी या अभ्यर्थी द्वारा झंडों, बैनरों की अधिकतम अनुमत संख्या और आकार इस प्रकार है। दुपहिया वाहन, अधिकतम वन बाय आधा फीट के आकार का एक ध्वज, किसी भी बैनर की अनुमति नहीं है। उपयुक्त आकार के एक या दो स्टिकर की अनुमति है। तीन पहिया वाहन, चार पहिया वाहन, ई रिक्शा, किसी भी बैनर की अनुमति नहीं है। केवल अधिकतम तीन एक्स दो फीट आकार का एक ध्वज उपयुक्त आकार के एक या दो स्टिकर की अनुमति है। यदि किसी राजनीतिक दल का किसी अन्य पार्टी के साथ निर्वाचन पूर्व गठबंधन, सीट बंटवारे की व्यवस्था है, तो अभ्यर्थी, राजनीतिक दल का वाहन ऐसे दलों में से प्रत्येक का एक एक झंडा प्रदर्शित कर सकता है।